नमस्कार, मैं जीवन बागुल वापस एक बार आपके सामने हाजिर हुआ हूँ INVESTMENT FUNDA channel पर, जिंदगी का एक अलग एंगल और एक अलग विचार लेकर। आज हम लोग Mutual Funds के बारे में कुछ चीज़ें और थोड़े से डीप में जाके देखेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रिक्वेस्ट आए हैं कि हर एक टॉपिक के बारे में, हर एक प्रोडक्ट के बारे में कुछ डिटेल में बात क्यों नहीं करता हूं मैं। सो, वो जो पहले के वीडियो थे वो सारे ये चीज़ें क्यों करनी है उसके बारे में थे, लेकिन अब हम धीरे-धीरे एक-एक वीडियो में हर एक प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में जानकारी लेना शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक Mutual Funds से। आप में से कितने लोगों को पता है कि Mutual Fund एग्जैक्टली काम कैसे करता है? क्योंकि हम लोग इतने लोगों से बात करते रहते हैं, वहाँ पे पता चलता है कि लोगों को Mutual Fund क्या है, कैसे काम करता है, क्यों लेना चाहिए, मिनिमम Investment कितना, कुछ भी नहीं पता, बेसिक्स भी नहीं पता। तो एडवांस की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो आज हम क्या करेंगे, एडवांस की तो बात नहीं करेंगे आज के इस वीडियो में, लेकिन आज हम बात करेंगे कुछ Mutual Fund के बेसिक्स की, एकदम आम भाषा में, आपकी और हमारी भाषा में। Mutual Fund कैसे काम करते हैं, इसे एक छोटा सा सिंपल एग्जांपल लेके समझने की कोशिश करते हैं। समझ लीजिए कि आप हर महीना कुछ गोल्ड खरीदना चाहते हो, सोना खरीदना चाहते हो। अब ये हाथ इंडिकेट करेगा सोना यानी गोल्ड, और ये हाथ इंडिकेट करेगा Mutual Funds. चलिए समझ लेते हैं कि आपने डिसाइड किया दस हज़ार रुपये का हर महीना आप गोल्ड परचेस करोगे। हर महीना जो आप गोल्ड परचेस करोगे वो हर महीना सेम रेट से तो नहीं मिलेगा, यानी आपको अलग-अलग रेट से ये गोल्ड मिलेगा, अलग-अलग ग्राम्स में मिलेगा, बराबर है। वैसे ही Mutual Fund में भी आप हर महीना जो पैसे इन्वेस्ट करते हो, जिसको हम SIP बोलते हैं, यानी सिस्टमेटिक Investment प्लान, यानी हर महीना आपके बैंक अकाउंट से पैसा Investment होगा Mutual Fund में। तो जैसे ही आप हर महीना पैसा इन्वेस्ट करते जाओगे, समझ लीजिए दस हज़ार रुपये हर महीना, तो हर महीना अलग-अलग रेट से आपको यूनिट्स मिलते जाएंगे। जैसे गोल्ड में ग्राम्स है, वैसे Mutual Fund में यूनिट्स है। अब समझ लीजिए कि आपने डिसाइड किया पाँच साल तक आप गोल्ड परचेस करते रहोगे, वैसे ही आप पाँच साल तक Investment Mutual Fund में भी कर सकते हैं। कितने महीने, कितने साल, कितनी Investment करनी है, ये पूरा आपका डिसीजन होता है। जो आप हर महीना दस हज़ार रुपये का गोल्ड आप परचेस कर रहे हो, वो अगर आपको कभी बेचने की नौबत आती है, भले वो आपने अगर पाँच साल का टाइम डिसाइड किया है तो पाँच साल के अंदर भी हो सकता है या पाँच साल के बाद भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, कभी भी आप बेच सकते हो, करेक्ट। वही बात Mutual Fund के साथ है, आप कभी भी बेच सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब आप गोल्ड बेचने के लिए जाओगे तो या तो आप पूरा गोल्ड बेचोगे या फिर उसमें से एक थोड़ा सा पार्ट आप बेचोगे। सेम चीज़ आप Mutual Fund में भी कर सकते हैं। जब भी आप Mutual Fund बेच रहे हो तो आप या तो पूरा का पूरा Mutual Fund बेच सकते हो या फिर उसका थोड़ा सा एक पोर्शन जो है आपके पास इकट्ठा हुआ वो आप बेच सकते हो वहाँ पे।
जिस दिन आप गोल्ड बेचने के लिए जाओगे उस दिन के हिसाब से, उस दिन के रेट से आपको गोल्ड का प्राइस मिलेगा और आपकी अमाउंट, आपकी रकम आपको वापस मिलेगी। सेम चीज़ Mutual Fund में जिस दिन आप ये यूनिट्स बेचने के लिए जाओगे उस दिन की जो रेट है, जिसे हम एन ए वी बोलते हैं, यानी नेट एसेट वैल्यू, उस रेट को बोलते हैं, उस रेट से आपके Mutual Funds बेचे जाएंगे और उतनी रकम फिर आपके अकाउंट में जमा हो जाएगी। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि जो गोल्ड आप हर महीना डिसाइड कर रहे हो, कई बार ऐसा होगा कि आपके पास एक एक्स्ट्रा थोड़ी सी अमाउंट है जिसका भी आप एक्स्ट्रा गोल्ड परचेस करना चाहोगे। पॉसिबल है? यस, पॉसिबल है। सेम चीज़ Mutual Fund में भी पॉसिबल है। अगर आप हर महीने कुछ एक दस हज़ार या जो भी है अमाउंट उतना का आप, अगर आप Mutual Fund परचेस कर रहे हो, उसके अलावा अगर आपके पास कोई एक लमसम छोटी सी अमाउंट है, छोटी बड़ी कोई भी, तो उससे भी आप Mutual Funds के और यूनिट्स खरीद सकते हो। गोल्ड आप एक दुकानदार से खरीद सकते हो या दो या दस, किसी भी कितने भी दुकानदार से आप खरीद सकते हो, जब चाहे खरीद सकते हो। वैसे ही Mutual Fund में भी आप किसी भी कंपनी से यूनिट्स खरीद सकते हो। आज 40 से ज़्यादा Mutual Fund की कंपनीज है भारत में और आप किसी भी कंपनी से किसी भी वक्त उनके कोई भी स्कीम में आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। क्या गोल्ड में जब आप Investment करते हो उस टाइम आपको पता होता है कि इसके ऊपर कितने रिटर्न्स मिलने वाले हैं? नहीं ना। वैसे ही Mutual Fund में जब आप Investment करते हो आपको ये पता नहीं होता कि आपको कितने रिटर्न्स मिलने वाले हैं। क्यों? क्योंकि ये बाजार भाव यानी शेयर मार्केट के ऊपर डिपेंड होता है। तो जैसे शेयर मार्केट ऊपर नीचे होगा वैसे Mutual Fund में भी होगा। ये एग्जैक्टली कैसे काम करता है हम एक दूसरे वीडियो में देखने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे गोल्ड अगर आपको पता नहीं है शुरुआत में कितने रिटर्न्स मिलेंगे, Mutual Fund में भी नहीं पता चलेगा। गोल्ड में इंटरेस्ट नाम की कोई चीज़ नहीं होती। क्यों? बिकॉज यहाँ पे रिटर्न्स वेरी होते हैं इंटरनेशनल मार्केट के रेट के हिसाब से। वैसे ही Mutual Fund में भी इंटरेस्ट नाम की कोई भी चीज़ नहीं होती। यहाँ पे रिटर्न्स आपको मिलते हैं शेयर मार्केट की चढ़ उतार के वजह से, जो भी रेट होगा उसके हिसाब से। गोल्ड में जब आप Investment करते हो उस टाइम आपको टैक्स का बेनिफिट नहीं मिलता, Mutual Fund में टैक्स का बेनिफिट मिलता है। कुछ देर बाद हम लोग इसके बारे में और जानकारी लेंगे कैसे किस तरीके से टैक्स का बेनिफिट मिलता है। कभी ऐसा हो सकता है कि आपने अगर डिसाइड किया है कि चलो 10 साल आप गोल्ड में Investment करोगे, हर महीना आप इतने इतने रुपए का आप गोल्ड लोगे। हो सकता है कि कभी आपको लगे कि यार चलो साढ़े तीन चार साल बाद हो गए या छः साढ़े छः साल हो गए, अब मैं आगे कंटिन्यू नहीं करना चाहता और अब मैं ये परचेसिंग जो है वो रोकना चाहता हूँ। हो सकता है, हो सकता है। वैसे ही Mutual Fund में भी सेम फंडा एप्लीकेबल है, आप जब भी चाहो इसे रोक सकते हो। अगर एक दुकानदार से आपने गोल्ड हर महीना खरीदा है, आपको एक और दुकानदार से ये शुरू करना है, कर सकते हैं? यस, कर सकते हैं। सेम Mutual Fund के साथ भी आप कितने भी कंपनीज के साथ ये मंथली Investment शुरू कर सकते हैं। अगर आपने गोल्ड एक लमसम एक बड़ी रकम देके आपने खरीदा है, से फॉर एग्जांपल पचास हज़ार रुपये देके आपने सोना खरीदा एक पर्टिकुलर रेट से, तो एक पर्टिकुलर ग्राम आपको या तोला आपको गोल्ड आ गया, जिस दिन आप बेचने के लिए जाओगे उस दिन के हिसाब से वो बेचा जाएगा। यही चीज़ Mutual Fund में भी होती है। जिस दिन आप पैसा इन्वेस्ट करोगे उस दिन के हिसाब से, उस दिन के रेट के हिसाब से आपको यूनिट्स मिलेंगे और जिस दिन आप ये यूनिट्स बेचोगे उस दिन के रेट के हिसाब से वो बेचे जाएंगे और आपको आपका पैसा वापस मिल जाएगा। तो देखा आपने, ये फंडा जो है वो गोल्ड जैसा ही है, लेकिन रिटर्न्स में काफ़ी फ़र्क होता है क्योंकि दोनों मार्केट्स बहुत अलग है। चलिए अब देखते हैं कि Mutual Fund के बेसिक टाइप्स क्या है, आम भाषा में देखने की कोशिश करते हैं। एक तो शेयर मार्केट रिलेटेड है। अब शेयर मार्केट को इक्विटी मार्केट बोलते हैं, यानी एक कैटेगरी होती है इक्विटी Mutual Funds की, जहां पे शेयर मार्केट में बड़ा सा पोर्शन आपके फंड्स का इन्वेस्ट हो जाता है। एक फंड होते हैं जो लिक्विड फंड बोलते हैं। लिक्विड फंड यानी क्या? मनी मार्केट, यानी क्या? ऐसी जगह जो आप पार्किंग लॉट करके यूज कर सकते हो, यानी जहां पे एक रुपया भी वहां से शेयर मार्केट में नहीं जाएगा, लेकिन एफडी से कम थोड़े से रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं वहां पे, लेकिन आपके पैसे को कोई चिंता नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई रिस्क नहीं। अब ये, ये तो हुआ इक्विटी फंड, ये हुआ लिक्विड फंड। एक और फंड होता है जिसे हम बोलते हैं डेट फंड, यानी लिक्विड से थोड़ा सा, लिक्विड फंड से थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न मिलता है एंड इसमें से भी कोई पैसा इक्विटी फंड्स या शेयर मार्केट में नहीं जाता है। अब होता है एक और टाइप जिसे हम बोलते हैं हाइब्रिड फंड, यानी थोड़ा सा इक्विटी का पोर्शन, थोड़ा सा डेट का पोर्शन, ये दोनों मिलके जो होता है वो होता है हाइब्रिड फंड, जहाँ पे मीडियम टाइप के रिस्क होती है। यानी अगर रिस्क में अगर हम लोग देखें तो लिक्विड फंड में सबसे कम रिस्क या ना के बराबर रिस्क, उससे थोड़ा सा रिटर्न ज़्यादा तो थोड़ी सी रिस्क ज़्यादा डेट फंड में, उससे और थोड़ी सी रिस्क ज़्यादा हाइब्रिड फंड्स में, उससे और थोड़ी सी रिस्क ज़्यादा इक्विटी फंड्स में, क्योंकि वहाँ पे इक्विटी का पोर्शन बढ़ जाता है। और सबसे रिस्की होते हैं सेक्टर फंड्स, यानी फॉर एग्जांपल बैंकिंग फंड जो सिर्फ बैंकिंग के कंपनीज में ही Investment करेंगे, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड्स जो कि सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड कंपनीज में Investment करेंगे, pharma funds, petroleum funds, electricity या power sector funds, IT funds, ऐसे बहुत सारे फंड्स हैं कि जो सेक्टोरियल फंड होते हैं एंड वहाँ पे रिस्क सबसे ज़्यादा होती है। तो जब भी आपको Investment करनी है तो सबसे पहले तो याद रखिए कि आपका रिस्क एपेटाइट क्या है और कितना है, और उसके हिसाब से फिर Investment कहाँ पे करनी है इसको आपको डिसाइड करना है। अगर आप इतने सक्षम नहीं हैं तो आपके लिए हम जैसे डिस्ट्रीब्यूटर्स बैठे हुए हैं आपको मदद करने के लिए। हमारे सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं और यहाँ पर भी मैं दे रहा हूँ सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स। आप कभी भी हमें फ़ोन कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में इतना ही। कुछ तो फंडे आपको क्लियर हो गए हैं, अगले कुछ वीडियोस में और कुछ फंडेज क्लियर होंगे। सारे फंडे एक वीडियो में मैं नहीं क्लियर करूंगा क्योंकि वो आपके लिए ओवरडोज हो सकता है। तो धीरे धीरे सारे फंडेज जैसी रिक्वायरमेंट आती है, जैसे हमें सजेशंस आते हैं, हम लोग ये सारे फंडे आपके क्लियर करते रहेंगे अलग अलग सेक्टर, अलग अलग प्रोडक्ट्स के साथ। अब आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मिलेंगे अगले वीडियो में लाइफ का एक अलग एंगल, एक अलग विचार लेकर। नमस्कार, thank you so much and take care of yourself.